हेलो बच्चो यूट्यूब क्लास में आपका स्वागत है हम पढ़ रहे हैं विकॉन पार्ट सेकंड पेपर सेकंड का टॉपिक बैंक रिंड तथा प्रतिभूतियां इस टॉपिक के अंदर आपने अब तक पढ़ा है बैंक द्वारा रिंड देने की विधी बैंक रिंड के स जमानत की विशेशताएं गारंटी के आफशकताएं गारंटी के प्रकार गारंटी के लाभ्य महत्व और गारंटी तथा हानी रक्षा अनुबंध में अंतर आज हम जानेंगे बैंक द्वारा गारंटी अनुबंधों में किन-किन सावधानियों को देखना चाहिए काम मिले चाहिए या किन तत्यों पर उसे विशेश धिहान देना चाहिए इसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे गारंटी दाता की आर्थिक स्थिति की जानकारी जिस प्रकार बैंक रिन देते समय रिन वापसी की सुरक्षा हेतु गिर्वी रखे जाने वाले माल या अचल संपती को स्विकार करने से पूर्ग उनकी अच्छी तरह से निलिक्षन एवं मुल्यांकन करता है ठीक उसी प्रकार उसे गारंटर की आर्थिक स्थिति की प्रयाप्त जानकारी होना जरूरी होता है वैधानिक शम्ता बैंक को गारंटी करता की अनुबंद करने की वैधानिक शम्ता पर ही गारंटी का अनुबंद करना चाहिए यदि उसके पास में अनुबंद करने की व्यधानिक शम्ता नहीं है तो उसका अनुबंद ही अवैद हो जाएगा क्योंकि पागल, अव्यस्क और दिवालिय तथा ऐसे ही अनुबंद करने के लिए व्यधानिक रूप से अयोगे होते हैं और उनके द्वारा किया गया अनुबंद कानुणी रूप से अवैद और बेकार होता है इस प्रकार वीभिन वर्गों के व्यक्तियों तथा संस्थाओं से गारंटी अनुबंद में भी उनकी व्यधानिक योग्यता तथा शम्ता की जानकारी होना बैंक के लिए आवशक है ज विवाहित महिला की गारंटी करने की व्यधानिक शम्ता तो होती है किन्तु मूल रिने द्वारा त्रूटी की दिशा में केवल महिला की व्यक्तिगत संपत्ती ही दाईतु पूर्ती के लिए उप्योग में की जा सकती है यानि उस महिला का जो व्यक्तिगत स्त्रिधन है उस उसका ही उप्योग गारंटी की शति पूर्ती के लिए किया जा सकता है दाईतु पूर्ती के लिए किया जा सकता है विवाहित महिला पर उसकी किसी रिष्टेदार की गारंटी में अनुचित दवाव भी हो तो भी अनुबंद व्यर्थ हो जाता है अत ऐसी स्थिति में बैंक क महिला की गारंटी स्विकार करते समय महिला से यह लिखित प्रमान पत्र ले लेना चाहिए कि वह अनुबंध हेतु स्वतंत्र रूप से सहमती दे रही है किसी के दबाव में नहीं है सांजेदारी में एक सांजेदार भी फर्म की और से गारंटी दे सकता है किन्तु यह गारंटी तभी वैद और मन्ने होती है जबकि गारंटी देना फर्म की सामान्य कारे हो और फर्म द्वारा गारंटी देने के लिए ऐसे सांजेदार को अधिकरत कर रखा हो अन्य था गारंटी जो है वो व्यत्थ हो जाएगी लिखित और यह है गारंटी सांजेदार फर्म की गारंटी स्विकार करते समय बैंक को गारंटी फर्म के नाम से होनी चाहिए गारंटी अनुबंद पर सभी सांजेदारों के हस्ताक्षर होने चाहिए सांजेदारी समझोते में गारंटी संबंदी प्रावधान है या नहीं इसके बारे में भी उलेक होना चाहिए यदि गारंटी किसी सांजेदार द्वारा गारंटी प्रस्ता हो तो उसे गारंटी के लिए फर्म द्वारा अधर् advisor करने का सबूत भी देखना चाहिए यानि बैंक को बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और गारंटी जो है वो लिखित होनी चाहिए एक कंपनी द्वारा गारंटी में सावधानी यदे पी एक कंपनी द्वारा गारंटी दिये जा सकती है कि तू ऐसी गारंटी स्विकार करते समय बेंक को कमपनी के सीमा नियमों और अंतर नियमों का भी निलिक्षन करना चाहिए और उसको ध्यान में रखना चाहिए कि वे गारंटी दे सकते हैं या नहीं लिखित में गारंटी होनी चाहिए आपको मैं बता चुकी हूँ ये क्योंकि मोखी के गारंटी का कोई अस्तित्व नहीं होता है और उसे नयायाले में परमानित नहीं किया जा सकता जमानत राशी का स्पष्टी करण गारंटी की राशी का स्पष्टी करण होना चाहिए बैंक को गारंटी अनुबंद में ये स्पष्ट रूप से उलेख करना चाहिए कि जमानत देने वाला अनुबंद की समस्त दाइत्व राशी के लिए जिमिदार होगा या उसके किसी एक भाग के लिए ऐसी स्थिती में अधिक्तम जमाराशी स्पष्ट उलेख होनी चाहिए जमानत का प्रकार हमने आपको बताया था कि जमानत चालू जमानत और विशिष्ट जमानत दोतरें की होती है ये जमानत किस प्रकार की दी गई है उसका भी उलेख करना चाहिए अतह है बैंक को अनुबंद में ये स्पष्ट करा लेना चाहिए कि जमानत किस प्रकार की है और कितनी अवधी की है अनुबंद में कोई महतोपूर्ण परिवर्तन बैंक को गारंटी अनुबंद में किसी भी प्रकार के महतोपून परिवर्तन होने की दशा में उस पर सभी गारंटी दाताओं के हस्ताक्षिर करा लेने चाहिए अनिथा भारतिय अनुबंद अधिन्यम 1872 की धारा 133 की अंतरगत गारंटी दाता की बिना सहमती से कोई भी जोड या परिवर्तन होने पर वह जमानत के दाईतों से मना कर सकता है अवधी पार रिन यदे रिन की अवधी पार हो गई है ओवर्ट्यू हो गया है अत्वा गारंटी की निर्धालत अवधी समाप्त हो गई है तो उसके बाद बैंक को रिन स्विक्रत नहीं करना चाहिए क्योंकि फिर जमानत भी समाप्त हो जाती है प्रिथक या सामोहिक गारंटी बैंक प्राय रिंड देते समय रिणी से एक से अधिक व्यक्तियों की जमानत की बात करता है ऐसी स्थिति में आनुबंध में ये स्पष्ट होना चाहिए जितने जमानत दाता हैं उनका बैंक के प्रति सामुईक दाईत्व है या व्यक्तिकत दाईत्व है यदि रिंड बैंक को रिंड चुकाने में ऐस मत हो जाए तो ऐसी स्थिति में बैंक जमानत दाता के दाईत्व का निर्धारन किस प्रकार करेगा यह भी स्पष्ट होना चाहिए व्यक्तिगत जमानत में बैंक को किसी भी एक व्यक्ति से राशी वसूल करने का अधिकार होता है जबकि सामुहिक जमानत में सभी जमानत दाताओं से एक साथ राशी वसूलने का अधिकार होता है जिससे राशी वसूलने में अत्यतिक कठिनाई होती है इसलिए बैंक व्यक्तिगत जमानत ही स्विकार करता है तथा ऐसी स्थिति में भी प्राथमिक्ता क्रम पूर्व में निश्चित कर लिये जाते हैं ताकि बाद में किसी प्रकार का कोई वीरोधाभास नहीं हो अवधी यदि बैंक चालू जमानत पर लिन लेता है उसमें अवधी का निलधारण होना चाहिए इससे जमानत दाता और बैंक दोनों में कोई विरोधाभास पैदा नहीं होता है मूल रिनी की मृत्यू पागल या दिवालिया होने पर मृत्यू होने पर ग्रहक का खाता बंद हो जाता है और जमानत भी समाप्त मानी जाती है ऐसे स्थिती में बैंक कम्रित्तक रिणी के उत्राधिकारियों से रिण भी वसूल करे तथा वसूली नहोने पर जमानत दाताओं से वसूली की कारिवाही कर सकता है रिणी के दिवालिया या पागल होने पर रिणी की वसूली की कारिवाही करने चाहिए ग्रिणी के पागल या दिवालिया होने पर खाता बंद माना जाता है जमानत जो है वो समाप्त माने जाती है उसके बाद के वेभारों के लिए गारंटर जवाब देह नहीं होता है बैंक के संगठन या स्वरूप में परिवत्तन होने पर जमानत समझोते समाप्त माने जाते हैं अतै बैंक को अपने संगठन स्वरूप में परिवत्तन करने पर जमानत दाताओं से पुन्हे नए अनुबंद प्राप्त कर लेने चाहिए जमानत दाता के अधिकार जमानत समझोते हैं हम जानते हैं कि उसमें तीन पक्षकार होते हैं तो इसमें मूल रिणी के विरूद अधिकार सहर जनमदाता के विरूद अधिकार और बैंक के विरूद अधिकार इनके बारे में हम चर्चा करेंगे मूल रिणी के विरूद अधिकार जमानत दाता को रिण के विरुद वे सभी अधिकार प्राप्थ होते हैं जो बैंक को प्राप्थ होते हैं जमानत दाता कानूनल रूप से वहराशी ही मूल रिणी से प्राप्थ करने का अधिकारी है जो उचित हैं अथात इसके अधार पर जमानत दाता रिनी से कोई लाब प्राप्त करने का अधिकाली नहीं होता है सह प्रतिभू या सह जमानत दाता के विरुद अधिकार यदि बैंक एक रिनी के विरुद एक से अधिक विक्तियों को प्रतिभूती लेता है तो सभी प्रतिभू को सह प्रतिभू या सह जमानत दाता कहा जाता है यदि रिणी बैंक के दाइत्व चुकाने में त्रोटी करता है तो वह दाइत्व की राशी सभी जमानत दातां से बराबर अंशों में चुकाने के लिए दाइत्व है लेकिन यदि पूव में ही दाइत्व का अन्य अनुपात निश्चित किया गया है तो उस अनुपात में यह दाइत्व रिनी का चुकाया जाता है बैंक के विरूद अधिकार बैंक के विरूद अधिकार भी तीन तरह से होते हैं प्रतिभू से जमानत का समझोता होते ही बैंक ने रीनी से जो जो भोतिक प्रतिभूती ली थी यदि बैंक जमानत दाता की बिना स्विकलती के पूर्व ही रीनी को लोटा देता है या छोड़ देता है तो जमानत दाता प्रतिभू के रूप में रखी गई संपत्ति की राश और वो बैंक नहीं लोटा दी है तो उस संपत्ति की राशी तक वह गारंटर अपने दाइत्व से मुक्त हो जाता है जमानत दाता बैंक से रिणी की आर्थिक स्थिति के संदर्व में सभी जानकारी प्राप्त करने का अधिकारी होता है समझोते के समय जमानत दाता की द्वारा पूछे जाने के बाद भी यदि बैंक तत्यों को छुपाता है या मोन रहता है तो जमानत दाता उत्तपन दाइत्व के लिए बैंक के प्रति उत्तरदाई नहीं होगा तथा अपनी हाने को बैंक से वसूल करने का अधिकारी भी होगा कोई भी जमानत दाता चालू जमानत की स्थिति में बैंक को लिखित में सूचना देकर भावी सोदों के लिए अपने प्रतिभूती समझोता रद कर सकता है ऐसे स्थिति में जमानत दाता केवल उस समय तक दाइतों के लिए जिम्मिदार होगा जमानत दाता के दाइतो बैंक के प्रती जमानत दाता का दाइतो तभी उत्पन होता है जब मूल रिणी दाइतो पूर्ती करने में ऐसमर्थ हो अठात यहां जमानत दाता का दाइत्व गोन होता है नेकी प्रात्मिक जनम यहां देखना है कि जमानत दाता के दाइत्व की मुक्ति किन किन दशाओं में एक गारंटर फ्री हो जाता है अपनी ड्यूटी से कैसे लिड़ी द्वारा वचन को पूरा करना जमानत दाता ने जिसके लिए बैंक को जमानत दी है यदि वह वचन रिणी पालन कर लेता है तो वह उसे मुक्त हो जाएगा अनुबंद के खंडन द्वारा यदि जमानत दाता अपने अनुबंद को समाप्त करने की लिखित सूचना बैंक को दे देता है तो जमानत दाता भावी वेवहारों के दायत्व से मुक्त माना जाता है यह बात चालो जमानत की स्थिती में लागो होती है विशिष्ट जमानत की स्थिती में नहीं विशिष्ट जमानत के अंतरगात एक बार उत्तर दायत्व उत्पन होने के साथ ही तब तक बनी रहती है जब तक कि वह विशिष्ट प्रयोजन पूरा नहीं हो जाता मूल रिणी को मुक्ति मिलने पर यदि मूल रिणी को बैंक किसी समझोते के तहत दायत्व से मुक्त कर देता है तो जमानत दाता का दायत्व भी अपनी आप समाप्त हो जाता है प्रतिभू के मृत्ति होने पर यदि जमानत दाता की मृत्ति हो जाती है तो भावी वेवारों के लिए जन्मानत दाता का दाईत्व स्वतही समाप्त हो जाता है इस स्थिति में बैंक को मृत्यों की सूचना दी गई है या नहीं इसका कोई महत्व नहीं रहता है लेकिन जमानत दाता समझोते में बैंक इस बात की विवस्था कर लेते हैं कि जमानत दाता का दायत मृत्यू की दशा में तब ही से समाप्त माना जाएगा जब इससे बाबत सूचना दी जाएगी तो ऐसे स्थिति में सूचना देना अनिवारे हैं समझोता शर्तों में परिवर्तन यदि बैंक वेजिनी अपने मूल अनुभंद स्वरूप में परिवर्तन करते हैं तो जमानत दाता शर्त परिवर्तन के समझोते के बाद के वहवारों के लिए उत्तरदाई नहीं होगा यदि मूल शर्टों के परिवलतन पर भी जमानत दाता की सहमती ले ले गई है तो जमानत दाता का दाइत वो लगातार बना रहेगा बैंक रिंडाता की किसी चूक भूल से गारंटर के अधिकारों में कमी यदि जिंडाता बैंक ऐसा कोई कारें चूक या भूल कर देता है जिससे जमानत दाता के अधिकार में कमी आती है या विपरित प्रभाव पड़ता है तो जमानत दाता अपने अधिकारों की कमी की सीमा तक अपने दाइत्व से मुक्त हो जाता है जमानत अनुबंद के अवैद होने पर गलत, जोटा या मोन द्वारा कपट से प्राप्त की गई जमानत अवैद मानी जाती है यह तथे अवैद सिद्ध होने पर जमानत दाता अपने दायत्व से स्वता ही मुक्त हो जाता है